तो सबसे पहले बच्चा हम चैप्टर थर्ड पढ़ रहे हैं। चैप्टर थर्ड आपको बताता है कि जो ये cs है ना, जो ये cs है ये कौन है और क्या-क्या काम करता है, ठीक है। ये कौन होता है ये डिटेल में मैं पढ़ा चुकी हूँ, ठीक। अभी हमारा क्या टॉपिक चल रहा है कि वो क्या-क्या काम करता है, क्या-क्या काम करता है। तो काम को लेकर बच्चा हमने जो लास्ट क्लास में पढ़ा था उसका एक रिवीजन करेंगे, ठीक है, उसका एक रिवीजन करेंगे। यहाँ पे मैंने आपको पूरी लिस्ट बताई थी, यहाँ पे मैंने आपको पूरी पूरी लिस्ट बताई थी कि जो एक cs है वो क्या करता है बच्चा, एडवाइस देता है। cs क्या करता है बच्चा, एडवाइस देता है। किस चीजों में एडवाइस देता है बच्चा, वो सारे के सारे लॉज, इन लॉज को हम क्या बोलते हैं बच्चा, एक्ट बोलते हैं। इन सारे लॉज को हम क्या बोलते हैं बच्चा, एक्ट बोलते हैं। तो जितने भी लॉज हैं, जितने भी एक्ट है, इन सब में cs एडवाइस देता है अपने क्लाइंट को, अपने कस्टमर को, जो भी बिजनेसमैन उसके पास आता है। तो एडवाइस कब दे पाएगा, जब वो ये पढ़ेगा। दैट मीन्स इनडायरेक्टली मैं आपको ये कह रही हूँ कि जितनी भी ये लॉज की पूरी लिस्ट दे रखी है, ये सारी की सारी लिस्ट, ये लॉज आप पढ़ोगे एग्जीक्यूटिव लेवल में, कुछ एग्जीक्यूटिव लेवल में पढ़ोगे, कुछ प्रोफेशनल में। एग्जीक्यूटिव में मेजोरिटी आप चीजें पढ़ लेते हो, ठीक। चलिए तो एक बार देखेंगे क्या, सेबी एक्ट पढ़ते हो, एक्ट पढ़ोगे तो एडवाइस दे पाओगे। सेक्रा एक्ट पढ़ते हो, ये सेक्रा क्या है, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट। ये क्या है, ये किस चीज को लेकर बना है, ये बोलते हैं भैया स्टॉक एक्सचेंज है। इंडिया में दो फेमस स्टॉक एक्सचेंज है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो इसको लेकर ये एक्ट बना है कि भैया बॉम्बे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज अपना काम अच्छे से कर रहे कि नहीं कर रहे, ठीक है, तो उसको पूरा देखता है। सेबी बोलता है भैया मैं तो सबको देखता हूँ, सेबी बोलता हूँ मैं तो स्टॉक एक्सचेंज को भी देखता हूँ, वो अपना काम सही से कर रहा है कि नहीं कर रहा, मैं नॉर्मली कंपनीज को भी देखता हूँ। सेक्रा बोलता है मैं किसको देखता हूँ, ओनली स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। चलिए फिर क्या लिखा है बच्चा, सेकंड पॉइंट, इतनी खिचड़ी पका देती हूँ दिखता ही नहीं है। चलो सेकंड पॉइंट क्या बच्चा, इंसॉल्वेंसी बैंकरप्टी कोड, आईबीसी। ये क्या बोलता है, कोई भी कंपनी बैंकरप्ट हो गई, कोई भी कंपनी इंसॉल्वेंट हो गई, इंसॉल्वेंट हो गई, बैंकरप्ट हो गई, मतलब पैसा बचा ही नहीं है, तो उसके एक ऑफिसर, उसमें एक ऑफिसर आता है और उसकी एक प्रोसेस होती है जिसे हम बोलते हैं इंसॉल्वेंसी ऑफिसर। तो cs वो इंसॉल्वेंसी ऑफिसर बनता भी है और उसको लेकर एडवाइस भी देता है। वो ट्राई करता है कि कंपनी को, कंपनी को क्या कर सके, इंसॉल्वेंसी से बचाया जा सके। अब आए दिन देखते हो बच्चा, येस बैंक के बारे में आपने सुना था, येस बैंक के बारे में बंद होने की कगार में था, तो उसमें एक cs आया होगा, उसमें एक इंसॉल्वेंसी ऑफिसर आया होगा, उसमें एक इंसॉल्वेंसी ऑफिसर आया होगा जो कि cs होगा, ठीक है। वो इंसॉल्वेंसी ऑफिसर ने ट्राई किया कि पहले येस बैंक, एक कंपनी थी ना वो, तो उस कंपनी को पहले बचाने का ट्राई किया होगा। तो कैसे बचाने का ट्राई किया, याद करो, उसके शेयर्स किसने खरीद लिए थे, एसबीआई ने खरीद लिए थे। मतलब क्या किया उसे बचाने का, भैया येस बैंक अगर खत्म हो जाएगा तो एम्प्लॉयमेंट, जितने सारे एम्प्लॉइज तो वो कहाँ जाएंगे, बेरोजगार हो जाएंगे। तो उसे पहले बचाने का ट्राई किया गया। तो बचाने का कैसे ट्राई किया गया भैया? एसबीआई से बोला भैया सुन इसके शेयर्स खरीद ले, सरकार को बोला आप खरीद लो, दूसरी कंपनी को अप्रोच किया भैया आप देख लो, फिर उन्होंने उनके शेयर्स खरीद लिए, शेयर्स खरीद लिए मतलब क्या दिया, पैसा दिया, तब जाके येस बैंक बचा। तो एक्चुअल में उसमें कौन सा कानून लगा था? इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्टी कोड। क्या ये बात समझ में आई? तो cs एडवाइस देता है, cs एडवाइस भी देता है या फिर वो खुद ही खुद ही इसमें एक इंसॉल्वेंसी ऑफिसर बन सकता है। क्लियर बच्चा? तो ऐसे पूरे कानून है। Foreign exchange management act, foreign exchange management act ये क्या बोलता है भैया? इंडिया के बाहर का सेटअप, फॉरेन करेंसी इंडिया में आएगी, फॉरेन करेंसी कैसे कहाँ आएगी इसका भी हम क्या देते बच्चा, एडवाइस देते। हम एडवाइस तभी दे पाएंगे जब हम पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ोगे एंट्रेंस लेवल में, कहाँ पढ़ोगे बच्चा, एग्जीक्यूटिव लेवल में। cs क्या करता है? कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में भी एडवाइस देता है। डिपॉजिटरीज, एनएसडीएल, सीडीएसएल, एनएसडीएल, सीडीएसएल, ये नाम इतना नहीं सुना है, थोड़ा बहुत सुना होगा। कहाँ सुना होगा? बिजनेस स्टडीज में, ट्वेल्थ में थोड़ा बहुत, लेकिन याद ना हो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे तो इतना पढ़ेंगे कि याद ही रहेगा। हम जानते हैं कि आज की डेट में हमारे शेयर्स हम ऑनलाइन खरीद सकते हैं, लेकिन उसके पीछे ये है, ये डिपॉजिटरीज है। यही लोग हैं जिन्होंने फिजिकल शेयर्स को क्या किया बच्चा, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट किया। इन्हें हम बोलते हैं डिपॉजिटरीज। इंडिया में टोटल दो ही डिपॉजिटरीज है। जैसे इंडिया में आप दो स्टॉक एक्सचेंज का नाम सुनते हो, ऐसे ही दो डिपॉजिटरीज भी है, एनएसडीएल और सीडीएसएल। कुछ नहीं ये कंपनी है, कुछ नहीं ये एक कंपनी है। जिन कंपनी ने क्या बोला कि हम शेयर्स को क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म लेकर आ रहे हैं ताकि हम ऑनलाइन आईपीओ एफपीओ ये सारी चीजें खरीद सके डीमैट अकाउंट के थ्रू। तो ये दो कंपनी है जिन्होंने पूरा काम किया है। इनको डिपॉजिटरीज इसीलिए बोला जाता है क्योंकि ये क्या करते हैं, फिजिकल शेयर्स को क्या कर लेते हैं, डिपॉजिट। फिजिकल शेयर को क्या कर लेते हैं, डिपॉजिट, और फिर इसे क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, इसीलिए इनका नाम क्या है, डिपॉजिटरीज। याद रहेगा। चलिए फिर क्या लिखा है, environment, pollution, labour, cooperative, merger. Idea company, Vodafone company, merger किसने करवाया होगा, cs ने। cs एडवाइस भी देता है और इन लॉ को फॉलो भी करवाता है। ठीक है, चलिए फॉरेन कोलैबोरेशन, नाइन्थ और टेंथ की अगर मैं बात करूं, नाइन्थ बोलता है मर्जर, इंडिया की ही दो कंपनी में मर्जर कर रहे। फॉरेन कोलैबोरेशन, इंडिया की कंपनी और बाहर की कंपनी, ये सारी चीजों पे कौन एडवाइस देता है, cs. ये सारे लॉस पड़ेगा। ठीक है, सेटअप करना, सब्सिडीज कहाँ, अब्रॉड। रिलायंस कंपनी को है ना भैया बाहर सेटअप करवाना है, टाटा कंपनी के लिए बाहर सेटअप करवाना है, तो इसके लिए कौन आएगा बच्चा, cs। कंपटीशन लॉ, मार्केट में मार्केट में अगर कंपटीशन खत्म हो जाएगा तो किसी की मोनोपोली आ जाएगी। cs एडवाइस देगा कि भैया सुनो, हम मर्जर अमलगमेशन करते हैं। मर्जर क्या होता है, वोडाफोन आइडिया, मान लो सबने सबने क्या कर लिया, जियो कंपनी के साथ मिलकर मर्जर कर दिया। इंडिया में एक लौती कंपनी टेली कम्युनिकेशन में बस जियो कंपनी, मोनोपोली क्रिएट हो जाएगी, होगी कि नहीं होगी, हो जाएगी। तो दिक्कत है किसको, हम कस्टमर को दिक्कत है। तो cs एडवाइस देगा, कंपटीशन एक लॉ बना है, मोनोपोली क्रिएट ना हो उसको लेकर एक कानून बना है, उस कानून को हम बोलते हैं कंपटीशन लॉ। cs उसमें भी एडवाइस देता है।
आईपीआर फुल फॉर्म है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। पेटेंट सुना है, ट्रेडमार्क सुना है, कॉपीराइट सुना है, इसका पूरा रजिस्ट्रेशन, इसको लेके पूरी एडवाइस cs देता है। रियल एस्टेट, जितने भी यहाँ जबलपुर में राजुल बिल्डर सुना है, दत्त बिल्डर सुना है, ठीक है, इन पे एक एक्ट लगता है, इन पे एक एक्ट लगता है जिसका नाम होता है real estate regulation development authority sorry act, ठीक है। तो ये कानून की एडवाइस भी बच्चा जो ये राजुल बिल्डर है, क्या इनको जरूरत नहीं पड़ेगी? इनको भी cs की जरूरत है, जो उन्हें लॉ समझाता है, जो उनको उनकी प्लॉटिंग, उनके कंस्ट्रक्शन में हेल्प करता है, ठीक। चलिए, ऐसे आर्बिट्रेशन मैंने आपको बताया था, ये कोर्ट का सब्स्टिट्यूट है। कोर्ट में जाकर मैटर मत लेके जाओ, आर्बिट्रेटर को अपॉइंट कर लो ताकि जल्दी से जल्दी आपका सॉल्यूशन हो जाए। ये भी एक्ट पढ़ोगे। ड्राफ्ट, सारे इंपॉर्टेंट लीगल डॉक्यूमेंट ड्राफ्टिंग का काम बच्चा, इन सब में हम एडवाइस देते हैं। और यहाँ पे क्या लिखा है? रिप्रेजेंट। यहाँ पे क्या लिखा है? रिप्रेजेंट। यहाँ पे अथॉरिटी लिखी है, आरओसी के पास जाते हैं हम अपनी कंपनी के बिहाफ में, एनसीएलटी के पास जाते हैं, सीसीआई के पास जाते हैं, सेट के पास जाते हैं, एनसीएलएटी के पास जाते हैं, कंज्यूमर फोरम। बच्चा जो नए बच्चे हैं उनको तो बस कंज्यूमर फोरम पता होगा, बाकी सब कुछ नहीं पता होगा, ठीक है। जिनको मैंने समझा दिया है उनको ये सारी चीजें पता है। टैक्स अथॉरिटीज भी पता है। आपने किसी की रिटर्न भरी, ठीक है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बोलता है, समझ लो मैंने इस बच्चे की रिटर्न भरी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से पूछता है भैया ये क्या है, हमें नहीं समझ में आ रहा है, तो ये नहीं चाहिए, कौन जाएगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट? मैं जाऊंगी क्योंकि मेरी क्लाइंट है, मैं रिप्रेजेंट करूंगी कहाँ? टैक्स अथॉरिटी के पास। ये मेरा कंज्यूमर है, मैं कहाँ जाऊंगी? कंज्यूमर फोरम में। मतलब हम एक लॉयर की तरह रिप्रेजेंट करते हैं अपनी कंपनी को, अपने कस्टमर को, अपने क्लाइंट को। क्या ये बात समझ में आ रही? तो ये सारी अथॉरिटीज है, ये सारी जगहें हैं जहां cs जाता है अपने केस को लेकर, हम लॉयर की तरह वहां पे अपने केस से डील करते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? पक्का? तो ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। आ जाइए अब फ्रेश टॉपिक स्टार्ट करेंगे। चलिए, हेडिंग है बच्चा, ये सारी सर्विसेज भी है जो एक cs ऑफर करता है। एक cs क्या क्या करता है हम काम पढ़ रहे हैं, एक cs क्या क्या करता है हम एक कामों की लिस्ट पढ़ रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने बोला भैया फाइनेंशियल मार्केट सर्विस देता है। ये फाइनेंशियल मार्केट सर्विसेज क्या है? आ जाओ, फाइनेंशियल मार्केट सर्विसेज क्या है? फाइनेंशियल, फाइनेंस मतलब पैसे से डील, मार्केट में फाइनेंस कैसे रेस करना है बच्चा। मेरी कंपनी है, मेरी itecs कंपनी है, itecs कंपनी को बहुत सारी ब्रांचेस खोलनी है ऑल ओवर इंडिया, लेकिन मुझे किसकी जरूरत है? फंडिंग की। मुझे किसकी जरूरत है? फंडिंग की। तो cs क्या करेगा बच्चा, हमें एडवाइस देगा कि भैया पैसे का जुगाड़ कहाँ से होगा, पैसे का जुगाड़ कहाँ से होगा। तो हम क्या कर सकते हैं बच्चा, बैंक के पास जा सकते हैं। cs क्या बोलेगा, बैंक के पास जाओ। बैंक के पास जाएंगे तो क्या लेंगे बच्चा, लोन। लेकिन बैंक को ना कुछ देना पड़ेगा, इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो cs बोल रहा है कि भैया आप चाहे तो डेट फंड का जुगाड़ कर सकते हो बैंक के पास, या फिर आप चाहो तो क्या कर सकते हो, मार्केट में क्या लेकर आ जाओ, आईपीओ। मार्केट में क्या लेके आ जाओ, आईपीओ। जनता से लो पैसा, जनता को इंटरेस्ट भी देने की जरूरत नहीं है, लेकिन जनता को क्या देना पड़ेगा, क्या देना पड़ेगा? डिविडेंड देना पड़ेगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो CS, CS कंपनी के डायरेक्टर को क्या करता है बच्चा? एडवाइस देता है कि भैया फाइनेंस का जुगाड़ कहाँ से होगा, जो उन्हें ठीक लगेगा। उन्हें लग रहा है कि भैया हमारी कंपनी बहुत अच्छी है, बहुत लोग पैसा लगाने का सोचेंगे और शायद डिविडेंड ज्यादा देना पड़ सकता है। या फिर बच्चा बैंक, बैंक इंटरेस्ट देखेंगे जल्दी जल्दी। तो एक्चुअल में क्या होता है, हम कंपेयर करते हैं, cs पूरा कंपेयर करके मार्केट का एनालिसिस करेगा और डायरेक्टर को सजेस्ट करेगा कि भैया आपको एक्चुअल में, आपको एक्चुअल में कौन सी, कौन से तरीके से पैसे का जुगाड़ करना है। तो यहाँ पे लिस्ट दे रखी है, आ जाओ। पब्लिक इश्यू, आईपीओ नाम तो सुना ही है, ठीक है। पब्लिक में शेयर इशू कर दो इसको लेकर, या फिर क्या लिखे बच्चा, लिस्टिंग। बच्चा आप जनता में शेयर तभी इशू कर पाओगे जब आप लिस्ट हो गए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में। सिक्योरिटीज को मैनेज करना, सिक्योरिटीज को मैनेज करना, किसने ये शेयर्स खरीदे, फिर उसने किसको बेच दिया, इस बच्चे ने खरीदा, इन दोनों बच्चे ने शेयर्स खरीदा, आगे चल के तुम दोनों को बेच दिया, फिर इसने ओम को बेच दिया, फिर किसी और को बेचा, फिर दोबारा से मेरे पास आ गया। तो बच्चा इतना बहुत घूमता रहता है, आप खुद देखते हो शेयर मार्केट में विद इन सेकंड कितनी सारी सेलिंग हो जाती है, देखते हो बच्चा। तो इनका पूरा सिक्योरिटीज का मैनेजमेंट ये सब कौन देखता है बच्चा, cs देखता है, ठीक। चलिए आ जाओ, एडवाइजर का काम करता है cs और क्या देता है बच्चा, कंसल्टेंसी की सर्विस देता है, ठीक है। किस चीज को लेकर, इश्यू ऑफ शेयर्स को लेकर और उससे रिलेटेड अदर सिक्योरिटी। बच्चा शेयर्स तो हम समझते हैं, शेयर्स तो हम समझते हैं, है ना, एक शेयर सर्टिफिकेट होता है, लेकिन सिक्योरिटीज क्या है, शेयर सिक्योरिटीज सेम सेम नहीं लगता, क्या अलग है बताओ, सेम है। अब समझना, सिक्योरिटी एक वाइडर टर्म है, सिक्योरिटी एक वाइडर टर्म है। डिबेंचर सुना है, प्रेफरेंस शेयर सुना है, क्लियर है बच्चा। इक्विटी शेयर सुना है, equity share, preference share, debentures, और इसके अलावा भी एडीआर, जीडीआर थोड़ा बहुत सुना होगा, ठीक है, नहीं सुना है तो मैं समझाऊंगी। इक्विटी शेयर कहां इशू किया, इंडिया में। प्रेफरेंस शेयर कहां इशू किया, इंडिया में। डिबेंचर कहां इशू किया, इंडिया में। हम इंडिया के बाहर भी इशू कर सकते हैं, इंडिया के बाहर इशू किया वही इक्विटी शेयर का नाम बदल जाएगा, एडीआर और जीडीआर हो जाएगा। ये एडीआर जीडीआर क्या होता है धीरे धीरे समझाऊंगी। इंडिया के बाहर इशू किया, इंडिया में इशू किया तो डिबेंचर बोला, इंडिया के बाहर तो एफसीसीडी आएगा भी बहुत सारे, एफसीसीडी, ये सारे नाम अजीब अजीब क्या है बच्चा। एक्चुअल में इंडिया के अंदर इशू करेंगे तो नाम अलग होता है और इंडिया के बाहर इशू करते हैं तो नाम अलग होता है, चीज एक ही होती है, चीज एक ही होती है। उन सबको मिला के हम बोलते हैं सिक्योरिटीज, उन सबको मिला के हम क्या बोलते हैं, सिक्योरिटीज। इक्विटी शेयर बोलते हैं, प्रेफरेंस शेयर बोलते हैं, ठीक है, डिबेंचर्स, ये सब नाम आपने सुने, ये सारे नाम आपने सुने, क्योंकि अभी तक आपने ट्वेल्थ तक पढ़ रहे थे ना, अब लेवल थोड़ा हाई होगा ना, तो थोड़ा सा इंडिया के बाहर भी, ठीक। तो एडीआर, जीडीआर, एफसीसीबी, ये सारी चीजें, बहुत सारी चीजें अभी सुनोगे आप। तो बस मैं कह रही हूँ इन सबको एक साथ हम क्या बोलते हैं, सिक्योरिटीज। इन सबको एक साथ क्या बोलते हैं, सिक्योरिटीज। क्या ये बात समझ में आएगी पक्का? तो cs के काम देख रहे बच्चा, cs के काम देख रहे, cs क्या क्या काम करता है। पहला, CS एडवाइस करता है, कंसल्टेंसी सर्विस देता है शेयर इश्यू करने में, और क्या लिखा है, अदर सिक्योरिटीज। इसके अलावा जितने भी है, जिसकी भी हम बात करें, डिबेंचर इंडिया के बाहर, इंडिया के अंदर, सबको। Preparation of the project report और फीजिबिलिटी ऑफ द स्टडीज। कोई भी नया प्रोजेक्ट आता है तो CS देखता है भैया ये प्रोजेक्ट करने लायक है कि नहीं, जो ये प्रोजेक्ट है वो पूरे लॉ को कंप्लाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कंप्लाई मतलब फॉलो, पूरे लॉ को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर फॉलो कर रहा है तो बच्चा फिर वो रिपोर्ट तैयार करके देगा कि हाँ ये प्रोजेक्ट आगे काम कर सकता है। तो CS की अलग रिपोर्ट तैयार होती है, सीए की अलग रिपोर्ट तैयार होती है। सीए फाइनेंस को लेकर क्या और हम कहीं ना कहीं लॉस को लेकर करेंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है? Next, syndication of the loan. अभी मैंने आपको बताया फाइनेंस मार्केट है ना, पैसे के जुगाड़, या तो मार्केट में शेयर इश्यू करो, या तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाकर दो, या फिर क्या लिखा है बैंक से लोन, या फिर क्या लिखा है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। ठीक, चलिए ड्राफ्ट करना है, क्या ड्राफ्ट करना है, prospectus. Very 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 important, यहाँ एंट्रेंस लेवल में है। सिंडिकेशन मतलब एक साथ इकट्ठा करना। लोन एसबीआई से ले रही हूँ, पंजाब नेशनल बैंक, दस बैंक से मैंने क्या ले लिया लोन, उन सारे लोन को क्या करूँ सिंडिकेट, सिंडिकेट मतलब इकट्ठा। ठीक है, तो CS ये काम करवाता है। ठीक, ड्राफ्टिंग ऑफ प्रोस्पेक्टस, फिर क्या लिखा है offer for sale, letter of offer, other document, इतनी सारी बातें। बस मैं कहूंगी प्रोस्पेक्टस याद करो। बच्चा मार्केट में आईपीओ इश्यू होता है, हम बस खरीद लेते हैं यूट्यूब में रिसर्च कर कर, है ना, जितने भी भाई लोग से पूछो वो लोग क्या करेंगे, यूट्यूब में रिसर्च करेंगे इसकी क्या परफॉर्मेंस है, क्या है, ये सारी चीजें चलता रहता है। एक्चुअल में होता है क्या है, कंपनी अपना खुद का एक प्रोस्पेक्टस इशू करती है, कंपनी अपना खुद का एक प्रोस्पेक्टस इशू करती है कि भैया देखो हमारी परफॉर्मेंस। ये बस ऐसे ही है, itecs जिस दिन ज्वाइन किया होगा उस दिन rocky sir ने आपको दे दिया होगा एक ब्रोशर, दिया था क्या, किसी को दिया होगा, किसी को नहीं मिला होगा, खत्म हो गया होगा। ठीक है, तो उस ब्रोशर में क्या लिखा होता है, हमारी itecs की अच्छी अच्छी बातें, कौन कौन फैकल्टी है, कितना एक्सपीरियंस हो गया है, है ना, क्या एजुकेशन है, कितने सालों से हम पढ़ा रहे हैं। तो हमने अपने ब्रोशर में क्या लिखा है बच्चा, हमारी itecs की अच्छी अच्छी बातें, आओ हमारी क्लास में एडमिशन लो, यही होता है ना बच्चा। मेरी कंपनी शेयर इशू कर रही है तो मैं भी इसका ब्रोशर छपवाऊंगी, उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोस्पेक्टस। उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोस्पेक्टस। उस प्रोस्पेक्टस में क्या लिखा होगा, हमारी कंपनी कितने टाइम से काम कर रही है, कितने सालों से प्रॉफिट बांट रही है, डिविडेंड दे रही है, ठीक है, कहाँ कहाँ हमारा अच्छा काम है। तो उस प्रोस्पेक्टस में क्या लिखा रहता है, अच्छी अच्छी बातें, ताकि क्या कर सके, आपको अट्रैक्ट कर सके, ताकि आप शेयर इश्यू जो किया गया है उसे खरीद ले। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो जैसा itecs ने क्या दिया आपको ब्रोशर, ऐसे ही कंपनी क्या देती है, प्रोस्पेक्टस। तो प्रोस्पेक्टस को भी क्या करना होता है, बनाना होता है। सेबी ऊपर बैठी है, कंपनी लॉ ऊपर बैठा है, ठीक है, सरकार ऊपर बैठी है कि प्रोस्पेक्टस में झूठे वादे तो नहीं हो रहे। क्या ये बात समझ में आ रही है कि आपने गलत गलत बात तो नहीं लिखी, आपकी कंपनी अभी आए हुए दो साल हुए हैं और आप क्या लिख रहे हो कि भैया बीस साल से काम कर रहे हो। हो सकता है आप कह रहे हो कि आपकी कंपनी में इतने सालों से प्रॉफिट हुआ है, भैया लॉस हुआ है।
तो ऊपर सरकार बैठी है, वो चेक करते हैं कि आपने प्रोस्पेक्टस में कहीं कुछ गलत तो नहीं लिखा। उसकी एक प्रॉपर ड्राफ्टिंग होती है, ड्राफ्टिंग मतलब उसको प्रॉपर एक तरीका होता है बनाने का। प्रोस्पेक्टस को भी बनाते वक्त आपको बहुत सारे लॉज को कंप्लाई करना पड़ता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? इसीलिए उन्होंने लिखा भैया cs का काम क्या है, ड्राफ्टिंग करना प्रोस्पेक्टस। अगर प्रोस्पेक्टस ड्राफ्ट हो गया तो चेक करना कि भैया एज पर लॉ बना है कि नहीं। अब इस प्रोस्पेक्टस के अलग अलग नाम, ऑफर फॉर सेल, ऑफर कर रहे हैं ना प्रोस्पेक्टस ताकि कर, क्या कर सके, अपने शेयर्स को बेच सके। लेटर ऑफ ऑफर, ये एक लेटर है जिससे हम क्या दे रहे हैं, अपनी जनता को ऑफर दे रहे हैं कि आओ हमारी कंपनी के शेयर्स खरीदो, या अदर डॉक्यूमेंट। इन सब की ड्राफ्टिंग का काम किसका है बच्चा, किसका है, cs का। ठीक है, जो इशू ऑफ सिक्योरिटी, सिक्योरिटीज क्यों बोला, इक्विटी शेयर इशू कर सकते हैं, प्रेफरेंस कर सकते हैं, डिबेंचर कर सकते हैं, और इंडिया के बाहर भी बहुत सारी सिक्योरिटीज होती है वो सब भी। तो जो भी हम इशू कर रहे हैं उसको लेके प्रोस्पेक्टस बनाने का काम cs का। ठीक, ऑब्टेनिंग वेरियस अप्रूवल, बहुत सारे लीडिंग मैनेजर्स होते हैं, सबसे अप्रूवल लेनी होती है कि भैया एज पर रूल्स रेगुलेशन है कि नहीं, cs का काम। फिर क्या लिखा है, लोन डॉक्यूमेंटेशन। बैंक के पास जाएंगे, हम कह रहे हैं कि भैया हम टाटा कंपनी से आए, तो तुरंत मेरे हाथ में से पैसे दे देंगे क्या? डॉक्यूमेंटेशन होता है, कंपनी के बहुत सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होते हैं जो बैंक तक पहुंचाने होते हैं। ठीक है, तो लोन के सारे डॉक्यूमेंटेशन। फिर क्या लिखा है बच्चा, रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस। ये जो चार्जेस वर्ड है बार बार आएगा, ये चार्जेस पैसे वाले चार्जेस नहीं है, चार्ज वो मोबाइल चार्ज करने वाला नहीं है, ये चार्जेस लिखा है, क्या लिखा है, चार्जेस। क्या बच्चा जब हम बैंक के पास जाते हैं तो बैंक क्या बोलते हैं, लोन दे देंगे गिरवी क्या रखोगे, यही होता है, लोन दे देंगे गिरवी क्या रखोगे। तो कंपनी के साथ भी यही होता है, कंपनी को लोन दिया जाता है लेकिन कुछ ना कुछ गिरवी रखा जाता है। उन्होंने कहा ये हमारी बिल्डिंग है, हमारी ये कंपनी itecs की, हम लोन ले रहे हो, बिल्डिंग को हमने गिरवी रख दिया। बच्चा आप लोग मेरी कंपनी के मेंबर्स हो, आप लोग मेरी कंपनी के मेंबर, लेकिन मैंने पैसा किससे लेना पसंद किया, बैंक से। बैंक को बोला ये बिल्डिंग मैंने क्या कर दिया है, गिरवी। ठीक है, एसबीआई बैंक से मैंने लोन ले लिया। अब मैं जाती हूँ पंजाब नेशनल बैंक के पास, मैं बोलती हूँ भैया आपसे भी मुझे लोन चाहिए, इस बिल्डिंग को रखूंगी मैं। बच्चा दोबारा से सेम बिल्डिंग को नहीं गिरवी रख दिया, लफड़ा तो नहीं हो जाएगा, अब होगा कि नहीं होगा, फ्रॉड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, एसबीआई के साथ फ्रॉड नहीं हो रहा है। यहाँ से दस करोड़ का लोन लिया और इसे गिरवी रख दिया, पंजाब नेशनल बैंक के पास जाती हूँ दस करोड़ का लोन लेती हूँ और इसको गिरवी रखती हूँ, वैसे मैंने बीस करोड़ का लोन ले लिया। क्या ये बात समझ में आ रही है बच्चा? अब कल को वो लोग क्लेम करेंगे कि भैया ये बिल्डिंग हमारे पास मॉर्गेज में थी, फिर एसबीआई बोलेगा मेरे पास थी, दोनों झगड़ा करेंगे, दोनों झगड़ा करते रह जाएंगे। मेंबर्स का क्या, मालिक कौन थे, मालिक कौन थे, मेंबर थे, बेचारे मेंबर को तो कुछ पता ही नहीं कंपनी के डायरेक्टर क्या करवा रहे। cs का काम है, cs का काम है लोन के सारे डॉक्यूमेंटेशन करवाओ, और cs का काम है रजिस्ट्रेशन करवाना चार्जेस का। यहाँ पे चार्जेस मतलब क्या है, प्रॉपर्टी को मॉर्गेज में रखना, प्रॉपर्टी को गिरवी रखना। क्या ये चार्जेस समझ में आया? तो इसको क्या करवाना, रजिस्टर्ड। फर्स्ट टाइम जब सेबी के पास, सेबी बोलूं, एसबीआई के पास जब हम गए थे और इस बिल्डिंग को मैंने किराए पर रखा था, मुझे तुरंत उसका रजिस्ट्रेशन करवाना था। ऑनलाइन दिख जाएगा बच्चा, रजिस्ट्रेशन करवाना मतलब ऑनलाइन शो हो जाएगा कि भैया एसबीआई ने दस करोड़ का लोन दे चुका है और जो ये बिल्डिंग है, ये बिल्डिंग है, ये मॉर्गेज में रखा है। तो इसे हम बोलते हैं ऑनलाइन इसका रजिस्ट्रेशन करवाना। अब जब मैं पंजाब नेशनल बैंक के पास जाऊंगी तो वो तुरंत चेक करेगा, उनके पास भी एक CS बैठा होगा, कंपनी है ना, उनके पास भी एक CS बैठा होगा, वो तुरंत चेक करेगा कि इससे पहले कोई लोन तो नहीं लिया। अगर लोन लिया है, अगर लोन लिया है तो तुरंत ऑनलाइन दिख जाएगा, कहाँ क्या कैसे दिखेगा, सारी चीजें दिखाऊंगी मैं बच्चा। यहाँ बैठे, यहीं बैठे आप बच्चा इंडिया में जितनी कंपनीज है उन पे आप देख सकते हो कि उसने कितना लोन लिया है, किस बैंक से लिया है और गिरवी क्या रखा है, यहीं बैठे बैठे ये आप कर सकते हो। क्या ये बात समझ में आ रही है? दिखाऊंगी ये सारी चीजें भी, ठीक है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना उन चार्जेस का, चार्जेस मतलब गिरवी रखी प्रॉपर्टी का, ये काम किसका है? CS का, ताकि दूसरे बैंक के साथ क्या ना हो बच्चा, फ्रॉड ना हो। बात समझ में आई? ठीक है। फिर क्या लिखा है? स्टेटस, रिसर्च रिपोर्ट, रिसर्च करना ना कि इस कंपनी ने, एसबीआई बैंक के पास भी एक CS बैठा होगा, वो पहले रिसर्च करेगा भैया itecs कंपनी को लोन देना है कि नहीं देना, रिसर्च रिपोर्ट बनाई जाएगी, पूरा इसकी हिस्ट्री देखी जाएगी, कब कितना लोन लिया था, चुकाया है कि नहीं चुकाया, ये सारी चीजें आपका काम है, ठीक। चलिए फिर क्या लिखा है? सिक्योरिटीज को क्या करना बच्चा, लिस्ट करवाना CS का काम। लिस्ट करा रहे हो, कुछ terms and condition, दस terms and condition fulfil करनी पड़ती है तब जाके आपकी कंपनी लिस्ट होती है, मतलब आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए, सारे आप लॉस फॉलो करोगे। डीलिस्ट करना मतलब क्या होगा इसका ठीक ऑपोजिट, कंडीशन को फॉलो नहीं करोगे तो क्या हो जाएगा, डीलिस्ट भी हो जाओगे। तो लिस्टिंग का काम, डीलिस्टिंग का काम, ये सब किसका है? CS का। प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफ शेयर्स, जनता को तो शेयर इशू करते देखा है हमने, लेकिन एक और तरीका होता है प्राइवेटली प्लेस करना। itecs कंपनी के पास ऑप्शन है, या तो मैं जनता में शेयर इशू कर दूं, या तो मैं प्राइवेटली मुकेश अंबानी जी के पास जाऊं और बोलूं कि प्लीज सर itecs में आप पैसा लगाइए, हम इसके लिए आपको इक्विटी शेयर्स दे देंगे। इसके लिए हम क्या दे देंगे? इक्विटी शेयर्स। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो दैट इज प्राइवेटली, प्राइवेटली आप क्या करो बच्चा, प्लेस करो शेयर्स को या फिर सिक्योरिटीज। मुकेश अंबानी के पास चले गए, टाटा के पास चले गए, उनको लगेगा कि हमारी कंपनी का स्कोप अच्छा है तो वो पैसा लगाना पसंद करेंगे, अदरवाइज नहीं लगाएंगे, हम जाके रिक्वेस्ट करेंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है? जनता को नहीं दिया है, प्राइवेटली शेयर दिया है, ठीक। बाय बैक वर्ड सुना है, कंपनी कह रही है कि भैया हमने बहुत शेयर बांट दिए, बहुत डिविडेंड देना पड़ता है, एक काम करते हैं इनसे वापस शेयर्स ले ले। तो इसकी भी एक लंबी चौड़ी प्रोसेस होती है। बाय बैक कौन करवाता है? CS. हम पढ़ क्या रहे बच्चा, ये पूरा चैप्टर आपको बताता है CS का काम। एक्चुअल में आप देखो बच्चा, CS क्या कर रहा है, कंपनी का ए टू जेड काम कर रहा है, शेयर इशू करना है, लेना है, जो भी करना है, ठीक है। रेस करना फंडिंग कहाँ बच्चा, इंटरनेशनल मार्केट। अभी मैं एडीआर जीडीआर ये सब बोल रही थी, ठीक है। इंडिया के अंदर equity share, preference share, debenture, ये क्या बोल रहा है, एडीआर। ए रिप्रेजेंट करता है अमेरिकन, एक्चुअल में अमेरिका के नखरे थोड़े ज्यादा है, ठीक है। जीडीआर का पहले फुल फॉर्म बताऊंगी, ग्लोबल, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स, ठीक है। इंडिया के बाहर इक्विटी शेयर इशू करना है तो उसको हम क्या बोलेंगे, जीडीआर। क्या बोलेंगे, जीडीआर। जापान में करना है जीडीआर, पाकिस्तान में करना है जीडीआर, चाइना में करना है जीडीआर। इन्होंने कहा, अमेरिका ने कहा नहीं नहीं नहीं, हमारे नखरे थोड़े ज्यादा है, हमारे अलग टाइप का बनाओ। अमेरिका में इशू करना है तो अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। क्या ये बात समझ में आ रही है? एग्जाम में पूछा जाएगा एडीआर का फुल फॉर्म बताओ, जीडीआर का फुल फॉर्म बताओ, बता देंगे क्या?
ठीक है, अमेरिकन सेम है, डिपॉजिटरी रिसिप्ट, ठीक है। एडीआर का फुल फॉर्म समझ में आ गया, जीडीआर का आ गया। नेक्स्ट क्या लिखा है? ईसीबी। इंडिया में लोन लेना है बैंक से, सिंपल लोन, हम तो लोन बोलते हैं। ये क्या बोला है? ईसीबी। ईसीबी का full form external, external, external बच्चा कमर्शियल, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरिंग। क्या ये बात समझ में आ रही है? External commercial borrowing. External मतलब इंडिया के बाहर, कमर्शियल मतलब बिजनेस के लिए क्या कर रहे हैं? बोरिंग कर रहे हैं। इंडिया में कर रहे तो बोरिंग कर रहे हैं, सिंपल। किससे ले रहे हैं? एसबीआई बैंक से ले रहे, पंजाब नेशनल बैंक से ले रहे। क्या ये बात समझ में आ रही है? पक्का। इंडिया में सिंपल टर्म्स जो आपने अभी तक सुने वो इंडिया के लेवल के सुने। अब धीरे धीरे आप क्या सुनोगे बच्चा? इंटरनेशनल लेवल, क्योंकि बीइंग अ CS आप क्या करोगे? एडवाइस करोगे ना, पता तो होना चाहिए, ठीक है। बीइंग अ CS बच्चा ये सारे टर्म्स पता होने चाहिए। तो ईसीबी का फुल फॉर्म क्या है? External commercial borrowing. पढ़ क्या रहे हैं? CS फाइनेंस मार्केट में क्या क्या सर्विसेज देता है। CS बोलता है मैं फंड रेस करवाता हूं इंडिया से भी और इंटरनेशनल मार्केट से भी। इंटरनेशनल मार्केट से फंड रेस करने के तरीके, एडीआर डीडीआर कुछ नहीं, सिंपल शेयर्स है। और ईसीबी क्या है? सिंपल लोन है, बस इनके नाम इंडिया के बाहर बदल जाते हैं। बात समझ में आई? पक्का? चलिए, ये क्या लिखा है? टेक ओवर और इनसाइडर ट्रेडिंग, ये कुछ टर्म्स है। टेक ओवर समझते हैं बच्चा? एक कंपनी दूसरी कंपनी को क्या करती है? Take over. बच्चा गाड़ी चला रहे, पीछे वाली गाड़ी आपको है ना क्रॉस करके आगे चले जाती है, उसको क्या बोलते हैं? ओवरटेक। उसे क्या बोलते हैं? ओवरटेक। और ये क्या बोलता है? टेक ओवर, ठीक है। itecs कंपनी बहुत बड़ी कंपनी, रिलायंस कंपनी को टेक ओवर कर दिया, वापस वापस वापस। हम बहुत बड़े हैं, रिलायंस बहुत छोटी है। हमने क्या किया? इनको खरीद लिया, इनको खरीद लिया, दैट इज टेक ओवर कर लिया। रातों रात हमने क्या किया? अंबानी के सारे शेयर्स हमने खरीद लिए। है पॉसिबल? है पॉसिबल? पैसे ज्यादा है तो पॉसिबल है, नहीं है भाई, इतने नहीं है भाई, ठीक है। लेकिन रिलायंस कंपनी हमको खरीद सकती है क्या? रातों रात खरीद सकती है। रिलायंस कंपनी बड़ी कंपनी है, ठीक है, उसने itecs कंपनी को खरीद लिया तो उसने क्या कर लिया बच्चा? टेक ओवर कर लिया, ठीक है। तो इन्होंने कहा जब भी ऐसा होता है टेक ओवर करने की जो प्रोसेस होती है वो भी कौन करवाता है? CS. रिलायंस कंपनी में एक CS बैठा होगा, वो आपको सही तरीका बताएगा। रातों रात कोई भी किसी को खरीद नहीं सकता क्योंकि रात में तो स्टॉक मार्केट काम ही नहीं करता है, ठीक है, दिन में खरीदा जाएगा। तो वहां एक CS बैठा होगा, वो बताएगा कि किसी भी कंपनी को खरीदना है तो क्या क्या लॉस को फॉलो करना पड़ेगा। इन शॉर्ट हम हैं कौन? Corporate lawyer. CS एक्चुअल में है क्या? कॉर्पोरेट का लॉयर। बात समझ में आई? ठीक है, चलिए। इंश्योर करना कंप्लायंसेस ऑफ टेक ओवर। अगर कोई भी कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद रही है, टेक ओवर कर रही है, तो हम क्या इंश्योर करेंगे? सारे के सारे कंप्लायंसेस। कंप्लायंसेस मतलब सारे के सारे लॉ फॉलो करवाना, ठीक है। एनी अदर लॉ रूल्स जो भी एप्लीकेबल होगा। पहला पॉइंट समझ में आया?
दूसरा वर्ड क्या लिखा था बच्चा? इनसाइडर ट्रेडिंग। इनसाइडर ट्रेडिंग बच्चा, ये इनसाइडर ट्रेडिंग आपको धीरे धीरे समझ में आएगा, कभी थोड़ा बहुत तो सुना होगा, ठीक है, थोड़ा बहुत तो सुना होगा। ये इनसाइडर ट्रेडिंग होता क्या है बच्चा? हम ट्रेड कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं मतलब बिजनेस कर रहे हैं। मैं जनता में शेयर इशू कर रही हूँ, ठीक है, मैं जनता में शेयर इशू कर रही हूँ। itecs कंपनी के इशू आने वाले हैं, आईपीओ आने वाले हैं, आपने जैसे सुना होगा, ठीक है, उसके अंदर ऑफिसर्स हैं, उसके अंदर cs काम कर रहा है। itecs कंपनी का एक cs होगा जिसको सारी इन्फॉर्मेशन होगी, लेकिन cs बहुत चालाक होगा। cs क्या कहेगा, मैं तो नहीं खरीद सकता, मैं तो पकड़ा जाऊंगा, अपने भाई से खरीदवा लेता हूँ, अपने दोस्त से खरीदवा लेता हूँ। तो दैट इज इनसाइडर ट्रेडिंग। आप गलत काम कर रहे हो। इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होता है? एक गलत काम। आपको अंदर की इंफॉर्मेशन है, इसीलिए आपने पहले से ही अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को खड़ा कर दिया, इस कंपनी के इशू आने वाले, इतने प्राइस में आने वाले हैं, तू तैयार है ना, अपने शेयर्स किसी को मत बेचना, या फिर तेरे पास शेयर्स नहीं है तो एक काम कर, स्टॉक मार्केट से खरीद के पहले ही रख ले। फॉर एग्जाम्पल रिलायंस कंपनी मान लो दिसंबर में लेकर आने वाली है इशू, मैं अंदर हूँ रिलायंस के, मैं cs हूँ, मैंने बता दिया तुम लोगों को कि सुनो दस दिसंबर में आने वाला इश्यू, एक काम करो अभी जितने दाम में मिल रहा है आप खरीद लो, क्योंकि उस टाइम पर जो इशू आएगा वो दो हजार में आएगा। अभी मार्केट में रेट चल रहा होगा पचास रुपए, तो आप क्या करोगे, मैंने आपको इन्फॉर्मेशन लीक कर दी, आप पहले ही क्या कर लोगे बच्चा, सारे के सारे शेयर्स खरीद लोगे, खरीद के बैठ जाओगे जितने भी दाम में मिल रहा है, क्योंकि आपको मालूम है कि इसकी इसकी क्या होने वाली है, इसकी जो वैल्यू है वो बढ़ने वाली है, क्योंकि अभी इशू आएगा दो हजार में मिलने वाला है। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो अंदर का जो cs होता है वो इन्फॉर्मेशन लीक कर देता है। और बस कंपनी के अंदर ओनली cs नहीं होता जो काम कर रहा होता, और भी तो ऑफिसर्स होते हैं, वो सारे ऑफिसर्स क्या कर सकते हैं बच्चा, इन्फॉर्मेशन लीक कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि प्लीज आपको खुद को भी नहीं करना है और ना ही किसी को करने देना है, रोकना है इनसाइडर ट्रेडिंग को। एक्टिंग क्या लिखा है, आप एक ऑफिसर हो, आप एक कंप्लायंस ऑफिसर हो, लॉ फॉलो करने वाले ऑफिसर। इंश्योर करना है कि भैया सेबी सेबी के हाथ मत आना, इनसाइडर ट्रेडिंग में मत फंसना, ना खुद फंसना ना किसी और को फंसने देना। प्रोहिबिशन कर रखा है इनसाइडर ट्रेडिंग, इनसाइडर ट्रेडिंग को प्रोहिबिट कर रखा है, टोटली मना करके रखा है। प्लीज आप इस बात का ख्याल रखना। पहला पॉइंट क्या बोलता है, कोई कंपनी दूसरी कंपनी को टेक ओवर कर रही है, लॉ फॉलो कराओ। दूसरी, क्योंकि आपको अंदर की पूरी इंफॉर्मेशन है, आप इनसाइडर ट्रेडिंग होने मत देना। क्लियर है? चलिए सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज में सब आता है, शेयर्स, डिबेंचर, इंडिया के अंदर इंडिया के बाहर सब आता है। Securities compliance and certification services, CSSRA काम भी करता है। क्या क्या करता है बच्चा? इंटरनल ऑडिट। मैंने आपको बताया है, बस सीए नहीं होता है जो ऑडिट करता है, पहले भी बता चुकी हूँ, सीए नहीं है जो बस ऑडिट करता है, सीए ऑडिट करता है लेकिन किसका करता है? अकाउंट्स का करता है। cs भी ऑडिट करता है लेकिन cs किसका ऑडिट करता है? लॉ का, क्योंकि हम लॉ फॉलो करवाते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? पक्का? यहाँ पे लिखा है internal audit of the depository participants. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको डिपॉजिटरीज बताए थे, दो डिपॉजिटरीज एनएसडीएल और सीडीएसएल, जिन्होंने हमारा पूरा का पूरा काम जो फिजिकल काम था उसे क्या कर दिया, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट किया। इन्होंने कहा जितने भी डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स है वो अपना काम अच्छे से करे कि नहीं करे, cs क्या करेगा, इंटरनल ऑडिट करेगा कि अपना काम ही सही से कर रहे कि नहीं कर रहे। ऑडिट दो तरीके के होते हैं, एक होता है इंटरनल, एक होता है एक्सटर्नल। ठीक है, पहले इंटरनल करवाया जाता है फिर एक्सटर्नल। एक्चुअल में लॉ को चेक करने वाले बहुत लोग, ठीक है, मैं अगर इंटरनल ऑडिट कर रही हूँ, मुझे पैसा खिला दिया, करप्शन तो कूट कूट के भरा है, ठीक है, तो उन्होंने बोला दूसरा cs आकर क्या करेगा, एक्सटर्नल ऑडिट करेगा। तो cs इंटरनल ऑडिट भी करता है और एक्सटर्नल भी, लेकिन क्या करते हैं, लॉस चेक करते हैं। हमारा काम अकाउंट देखने का नहीं, क्योंकि अकाउंट देखने का काम किसका है, सीए का। तो ऑडिट बस सीए नहीं करता, cs भी करता है, लेकिन सबको लगता है ऑडिट सीए करेगा, अकाउंट्स का ऑडिट करेगा। ठीक, चलिए सर्टिफिकेशन ऑफ किसका, सेबी, एलओडीआर और आईसीडीआर। ये सब क्या है बच्चा, एलओडीआर, आईसीडीआर, ये सब क्या है? एक्चुअल में ये बहुत सारे रेगुलेशंस है सेबी के हैं। सेबी ने बहुत सारी चीजों से बचने के लिए रूल्स रेगुलेशंस बनाए हैं। इन रूल्स रेगुलेशंस को कंप्लाई करने का काम है cs का। ठीक, ऑडिट करना किसमें बच्चा, रिकंसिलेशन ऑफ शेयर। शेयर को हमें देखना कि सही तरीके से जा रहे कि नहीं जा रहे, इसका भी ऑडिट करना, इसको भी चेक करना। Certificate in respect of the compliance of the, क्या लिखा है बच्चा, प्राइवेट लिमिटेशन, और क्या लिखा है, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी। बच्चा लिस्टेड कंपनी तो समझते हैं अपन, लिस्टेड कंपनी समझते हैं जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट है। तो इन्होंने कहा कुछ पब्लिक कंपनी होती है ना जो अनलिस्टेड है, प्राइवेट कंपनी होती है ना जो अनलिस्टेड है। cs का काम बस लिस्टेड कंपनी को देखना नहीं है, हर टाइप की कंपनी को देखना है, चाहे वो लिस्टेड हो चाहे लिस्टेड ना हो, और चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो चाहे ना हो। ठीक है, एलओडीआर और आईसीडीआर का फुल फॉर्म। चलो बच्चा, सबसे पहले पब्लिक कंपनी को अपने आप को क्या करवाना होता है, लिस्ट। क्या करवाना होता है, लिस्ट। itecs कंपनी अभी लिस्ट नहीं है, करवाना पड़ेगा, डॉक्यूमेंटेशन, फॉर्मेलिटीज। तो बच्चा सेबी बोलती है लिस्ट होने के लिए आपको फॉलो करना पड़ेगा एलओडीआर। एलओडीआर का फुल फॉर्म होता है लिस्टिंग, लिख लो, listing obligation, listing obligation disclosure requirements. ठीक है, लिस्टिंग ऑब्लिगेशन डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स मतलब itecs कंपनी को अगर लिस्ट होना है कहाँ, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में, तो लिस्टिंग ऑब्लिगेशन बच्चा लास्ट में रिक्वायरमेंट्स और इसका पूरा होता है रेगुलेशंस। रेगुलेशंस, रेगुलेशंस क्या है, रूल्स, रेगुलेशन, फॉर्मेलिटीज। तो मुझे, मुझे यहाँ पर, यहाँ पर क्या करने पड़ेंगे, जो भी रूल्स रेगुलेशन बने हैं वो फॉलो करवाने पड़ेंगे। नाम पड़ जाएंगे। लिस्ट होने के लिए क्या है बच्चा, मेरी क्या है, कुछ ऑब्लिगेशंस है। ऑब्लिगेशंस क्या है कि मुझे क्या देने पड़ेंगे, डिस्क्लोजर्स, रिक्वायरमेंट्स। अगर मैं अपने आप को लिस्ट करना चाहती हूं तो मुझे कुछ डिस्क्लोजर देना पड़ेगा, कंपनी कितने टाइम से काम कर रही है, कितने नंबर ऑफ शेयर्स है, कितना प्रॉफिट कमा रही है, कितना पैसा लगाया गया था, क्या क्या आपकी प्रॉपर्टी है, ये सारे डिस्क्लोजर देने पड़ेंगे, तब जाके मैं लिस्ट होंगी। नहीं दूंगी डिस्क्लोजर, लिस्ट नहीं होंगी। तो ये रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते। एलओडीआर समझ में आ गया। चलिए आईसीडीआर, एक्चुअल में आपके सिलेबस में इतनी डिटेलिंग नहीं है, ये सब पढ़ेंगे एग्जीक्यूटिव सेकंड लेवल में हम पढ़ेंगे। दूसरा क्या लिखा है बच्चा, आईसीडीआर।
जब भी आपको इश्यू लेकर आना होता है, जितनी भी कंपनियों का देख लो ना आईपीओ आ गया है, उन सबको क्या फॉलो करना पड़ता है? आईसीडीआर। इश्यू ऑफ कैपिटल लिखो, issue of capital disclosure requirement. अगर आईपीओ लेकर आना है तो सभी ने बोला रुको कुछ कंडीशंस फुलफिल करो। अगर आप इशू करना चाहते हो, इशू करना चाहते हो कैपिटल, तो कुछ डिस्क्लोजर है, इशू करने से पहले आपकी पूरी हिस्ट्री हम देखना चाहिए। तो बार बार सभी आपसे बहुत सारी फॉर्मेलिटीज करवाते हैं, लेकिन सारी फॉर्मेलिटीज कौन करवाएगा, कंपनी की हेल्प कौन करेगा? cs. क्या ये बात समझ में आ रही है? अगर ये फॉर्मेलिटीज फुलफिल नहीं करी, ना इशू लेके आ पाओगे, ना लेस हो पाओगे, कुछ नहीं कर पाओगे, कंपनी चल ही नहीं पाएगी। ठीक, चलिए और कहाँ थे ये certification of annual return. Income tax सुना तो होगा ही, ठीक है, टैक्स पे करते हैं, रिटर्न फाइल करते हैं, जानते हैं टैक्स कब भरते हैं, कब पेरेंट्स भरते हैं, कुछ idea? March, very good, thirty first March, समझना थर्टी फर्स्ट मार्च में हम टैक्स पे करते हैं, समझना टैक्स क्या करते हैं बच्चा, पे करते हैं। थर्टी फर्स्ट मार्च लास्ट डेट होती है टैक्स पे करने की, साल भर में आपने जितना भी कमाया उसके लिए टैक्स पे करेंगे, क्लियर है? अब मैंने बोला कि भैया मैंने दस हजार टैक्स पे किया, इनकम मेरी थी ज्यादा, लेकिन मैंने सरकार को कितना दिया एज अ टैक्स, दस हजार। क्या ये बात समझ में आ रही है? पक्का? लेकिन सरकार बोलेगी भाई हमें कैसे पता आपने जो दस हजार दिया वो कैसे कैलकुलेट किया? मैंने दस हजार दिया, तुमने बीस हजार दिया, एक ने पचास हजार दिया, एक ने जीरो दिया टैक्स। सरकार बोलेगी तुमने तो बस पैसा दे दिया, मुझे थोड़ा सा डिटेल बताओगे कि दस हजार आपने कैलकुलेट कैसे किया? क्या ये बात समझ में आ रही है? गलत भी तो कर सकती हूँ, बनता होगा एक लाख, लेकिन सरकार को कितना दे रही हूँ, दस हजार। होता है ना, हो सकता है सरकार को तो बस अकाउंट में पैसे जा रहे हैं, डिटेलिंग जा रही है क्या? इन्होंने कहा भैया सुनो, थर्टी फर्स्ट मार्च तक टैक्स पे करना और उसकी रिटर्न फाइल करना, उसकी रिटर्न, ये सुना है आपने, रिटर्न फाइल करने की लास्ट डेट कहीं एडवर्टीजमेंट में सुना है किसी की बातों से सुना होगा? टैक्स पे करने की लास्ट डेट होती है थर्टी फर्स्ट मार्च और रिटर्न फाइल करने का टाइम यही होता है जून जुलाई अगस्त, यही सारे होते हैं, सुना होगा आपने। तो उस टाइम पे क्या पे किया, टैक्स दस हजार पे किया, और अब क्या दूंगी, पूरी इंफॉर्मेशन दूंगी कि दस हजार मैंने कैलकुलेट कैसे किए, बात समझ में आई? तो मैं दूंगी भैया साल भर मैंने इतना कमाया, फिर मैंने इतने परसेंट से टैक्स लगाया, तब जाके मेरा दस हजार आया, ये लो अब मैंने रिटर्न फाइल कर दी, उसे हम क्या बोलते हैं, रिटर्न, उसको हम क्या बोलते हैं, रिटर्न। इन्होंने कहा सुनो, कंपनी की भी क्या जाएगी, एनुअल रिटर्न जाएगी, कंपनी भी थर्टी फर्स्ट मार्च तक क्या पे करेगा, टैक्स, और फिर इसकी क्या देगा, एनुअल रिटर्न। एनुअल मतलब साल में एक बार ये रिटर्न फाइल करनी थी। तो cs क्या करवाएगा, सर्टिफिकेशन, ये सारी एनुअल रिटर्न फाइल करवाता है cs. ठीक, क्वार्टरली Share capital reconciliation certificate, company जितनी इतनी बड़ी होती है फिर उनका क्या हो जाता है बच्चा, क्वार्टरली हम रिपोर्ट तैयार करके देते हैं। तो ये क्वार्टरली रिपोर्ट की बात करें। सेबी के देखो, जहां सेबी आ गया देखो क्या लिखा है, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेशन रेगुलेशन, याद करना ये सेबी है। सेबी के कौन से रेगुलेशन थे, एलओडीआर। सेबी के कौन से रेगुलेशन थे, आईसीडीआर। सेबी के कौन से, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट, ये इसी का शॉर्टकट बना देते हैं। अब ये डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट जिनका हम इंटरनल ऑडिट कर रहे थे, सेबी ने बोला सुनो डिपॉजिटरी अपना काम अच्छे से करना, हम रेगुलेशन दे रहे हैं, तो हम चेक करते रहेंगे। सर्टिफिकेशन क्या लिखा है, IFSCA, International Financial Service Centre Authority, इनके रेगुलेशंस को भी सर्टिफाइड हम ही करते हैं। ये सारी अथॉरिटीज अपना काम अच्छे से कर रही है कि नहीं कर रही है, हम सर्टिफिकेट बना के देंगे। पहले जाके चेक करेंगे, पहले क्या करेंगे, चेक, जिसमें भी लिखा है ना सर्टिफिकेशन, पहले उस कंपनी को, उस अथॉरिटी को देखेंगे, चेक करेंगे, फिर हम एक सर्टिफिकेट बनाएंगे जिसमें अपने साइन करेंगे बच्चा, जिसमें अपने साइन करेंगे और उसी सर्टिफिकेट की कीमत होती है। हम बोलते हैं ना सीएससीएस के पास क्या जाती है, साइनिंग अथॉरिटी, तो किसमें साइन करते हैं, सर्टिफिकेट में। ये सर्टिफिकेट हम उनको देंगे कि हाँ आप अपना काम अच्छे से कर रहे हो, उसको जमा कर दो सरकार के पास। क्या ये बात समझ में आई? पक्का पक्का? सिक्स वाला फिर से, quarterly share capital reconciliation certificate. Quarterly मतलब क्या होता है, तीन महीने का। साल भर में कितने क्वार्टर होते हैं, चार क्वार्टर होते हैं। तो उन्होंने कहा भैया कंपनी जितनी बड़ी होती है, लिस्टेड कंपनी जनरली बड़ी होती है, इनके क्वार्टरली, क्वार्टरली हर तीन तीन महीने के क्या होंगे बच्चा, शेयर कैपिटल रिकंसिलेशन सर्टिफिकेट। हम चेक कर रहे हैं कि भैया कितने शेयर्स आपके पास आ रहे हैं, इसके एक रिपोर्ट तैयार करके हमें देते रहना पड़ता है। डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट ये सारे काम किसमें करवा रहे होंगे, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में करवा रहे होंगे बच्चा। तो हमें चेक करना है कि डिपॉजिटरी अपना काम सही से करे कि नहीं कर रहे, तो हर तीन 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 महीने की हमें क्वार्टरली रिपोर्ट तैयार करके देनी। ठीक, चलिए फिर क्या लिखा है, due diligence report certification under किसमें, सेबी में, लेकिन क्या लिखा है, डी लिस्टिंग। लिस्टिंग के लिए एलओडीआर था, ये लिस्टिंग के लिए था बच्चा, और ये क्या है बच्चा, डी लिस्टिंग के लिए। कंपनी लिस्ट नहीं है, कंपनी लिस्ट नहीं है, या फिर कंपनी लिस्ट हो गई, काम अच्छे से नहीं करी तो उस कंपनी को डीलिस्ट भी किया जा सकता है। परफॉर्मेंस अच्छी थी तो लिस्टेड, परफॉर्मेंस गिर गई तो डीलिस्टिंग। क्या ये बात समझ में आ रही है? इसके भी रेगुलेशंस हम ही फॉलो करवाते हैं, हम ही चेक करते हैं कि भैया करो उसको डीलिस्ट, सही से नहीं काम कर रही। क्या ये बात समझ में आई? हम पढ़ क्या रहे CS के काम, ये पूरा चैप्टर आपको CS के काम बताता है, इसीलिए फर्स्ट मैंने ये चैप्टर सेलेक्ट किया कि आपको पता चले CS करता क्या क्या है। बात समझ में आई? Due diligence, very good. Due diligence मतलब, डिलिजेंस मतलब सावधानी आपको बरतनी है कि कंपनी पूरी सावधानी लॉ को फॉलो करने में बरत रही है कि नहीं, तो सारे ड्यू डिलिजेंस एक बार चेक करने चाहिए आपको। केयर, सावधानी रखनी है, ठीक है, क्लियर बच्चा? बताओ और कोई पॉइंट जो नहीं समझ में आ रहा है? हाँ, फोर्थ वाला, चलो सर्टिफिकेट देता है किसको बच्चा?
प्राइवेट कंपनी को, और क्या लिखा है? अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को। कंप्लायंसेस को लेके, कंप्लायंस मतलब लॉ को फॉलो करवाना। इन्होंने कहा भैया अगर ये बाय बैक कर रहे हैं, बाय बैक करना मतलब शेयर वापस लेना, प्राइवेट कंपनी जो जबरदस्ती से अपने शेयर वापस ले रही है, तुम लोग देना नहीं चाहते, मैं जबरदस्ती ले रही, ऐसा कर नहीं सकते। CS सर्टिफिकेट देगा कि कंपनी ने कोई जोर जबरदस्ती नहीं करी है, सारे लॉ को अच्छे से कंप्लाई करवाया है, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो चाहे वो पब्लिक अनलिस्टेड कंपनी। लिस्टेड के लिए तो सेबी बैठा ही है, लिस्टेड के लिए तो सेबी वैसे ही बैठा है। इन्होंने कहा भैया अनलिस्टेड भी है और प्राइवेट कंपनी है ना, उन्हें भी लॉ को फॉलो करवाने वाला काम cs का है। ठीक है, क्लियर है? बढ़े आगे। इन्होंने कहा फाइनेंस अकाउंटिंग सर्विस भी है, इंटरनल ऑडिट रिपीट है, अभी पढ़ा इंटरनल ऑडिट रिपीट। क्या लिखा है? ऑडिट कमिटी। क्या लिखा है? सेक्रेटरी टू ऑडिट कमिटी। अब समझना, कंपनी जितनी बड़ी उसमें इतने सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। मान लो itecs कंपनी बहुत बड़ी है और उसमें कितने डायरेक्टर्स हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कितने हैं? पंद्रह। ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का काम क्या है? रिलायंस कंपनी में मुकेश अंबानी क्या है? डायरेक्टर है, एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, डायरेक्टर है। क्या है मुकेश अंबानी का काम बताओ? कंपनी को आगे बढ़ाना, लेकिन अकेले उनसे काम चलेगा? तो हमने कहा कि हमने कितने रखे डायरेक्टर? पंद्रह। पंद्रह के पंद्रह डायरेक्टर मुकेश अंबानी जैसा सोच रहे होंगे? नहीं, सबको काम डिवाइड किया होगा, सबको काम डिवाइड किया होगा। इन्होंने कहा पांच डायरेक्टर की हमने एक टीम बना दी जिसे हम बोलते हैं कमिटी। पांच डायरेक्टर की हमने क्या बना दी? एक टीम, जिसे हम कमिटी बोलते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं? कमिटी। इन्होंने कहा पांच डायरेक्टर की एक ऑडिट की कमिटी बना दो, जिसका काम, इन पांच डायरेक्टर का काम क्या होगा? कंपनी का ऑडिट हो रहा है कि नहीं हो रहा ये चेक करना। ऑडिट किस टाइप का, चाहे वो अकाउंट्स का हो चाहे वो लॉ का हो। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो ये पांच डायरेक्टर का काम क्या है? कंपनी का ऑडिट सही तरीके से हो रहा है कि नहीं। तो सेक्रेटरी क्या करता है, इस ऑडिट कमेटी में पार्टिसिपेट करता है। इन डायरेक्टर को, इन पांच डायरेक्टर की जो कमेटी है, ऑडिट कमेटी है, इनको क्या करता है बच्चा? गाइडेंस देता है कि भैया आपको क्या कैसे चेक करना है। क्या ये बात समझ में आई? पक्का? वर्किंग कैपिटल, जो डेली बेसिस में पैसा लगता है, लिक्विडिटी मैनेजमेंट,
बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है वो cs के साथ मिलके चेक करता है कि ऑडिट ठीक से हो रहा है। नहीं मतलब
काम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का है चेक करने का, लेकिन कैसे क्या चेक करना है cs क्या करेगा? गाइडेंस देगा, उनकी हेल्प करेगा। काम किसका है? डायरेक्टर्स का। ऑडिट करने का, ऑडिट कमेटी का, ऑडिट कमेटी मतलब क्या वापस समझ, ऑडिट करने कौन आएगा? सीए आएगा, cs आएगा, अपने अपने एरिया का ऑडिट करेगा। लेकिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इंश्योर करेंगे, वो पांच बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इंश्योर करेंगे कि हमारी कंपनी के सारे ऑडिट हो गए हैं। और ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को बताएगा कौन?
CS. कंपनी के अंदर एक cs होगा, वो बोलेगा कि सर एक प्रैक्टिसिंग cs से ऑडिट कराओ, एक प्रैक्टिसिंग सीए से ऑडिट कराओ। ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को कौन बताएगा? कंपनी के अंदर बैठा वाला जॉब वाला cs बताएगा। आपको मालूम है ना, cs दो तरीके हो सकते हैं, एक जॉब वाला और एक प्रैक्टिसिंग वाला। जॉब वाला हेल्प करेगा, भैया ऑडिट कमेटी बनाओ, ऑडिट कमेटी का काम ये है, उनसे सारे काम करवाएगा कि प्रैक्टिसिंग cs आकर ये काम करे, प्रैक्टिसिंग सीए आकर ये काम करे। बात समझ में आ गई? पक्का? कुछ डायरेक्टर्स का काम होगा कि सेल कैसे बढ़ाई देखे, कुछ डायरेक्टर काम होगा कि अंदर के मैनेजमेंट देखो, तो हर डायरेक्टर का ना काम डिवाइड होता है, तो उसमें से कुछ एक टीम बनाई जाती है जिसे हम बोलते हैं ऑडिट कमेटी। ऐसे बहुत सारे डायरेक्टर्स की कमेटी बनती है, आगे चलकर डिटेल में पढ़ेंगे एग्जीक्यूटिव में लेके। ठीक, चलिए वर्किंग कैपिटल समझते हैं, डेली बेसिस में पैसा लगना, इन सब में भी cs थोड़ा मैनेजमेंट में हेल्प करता है। क्लियर बच्चा? दो मिनट बच्चों को रिजाइन करवा लूं मैं। पक्का समझ में आ रहा है ना? ऐसा तो नहीं लग रहा बहुत काम करता है भैया cs. बंद कर, ठंडा लग रहा है,
इधर तो
मच्छर काट रहे हैं। शिफ्ट हो जाओ तुम लोग, है ना, जल्दी हो जाओ शिफ्ट। ये ना खुला भी हुआ है दरवाजा, बस बस हो गया, नहीं तो ये भी सुन रहे होंगे मच्छर। अरे चलो वापस शिफ्ट हो जाओ अगर लग रहा है तो, है ना, ठंडा गर्म लग रहा होगा। चलिए डिटर्मिनेशन मतलब क्या? पता लगाना। किसका पता लगाना? हमारी कंपनी में अप्रोप्रिएट कैपिटल स्ट्रक्चर है कि नहीं। स्ट्रक्चर मतलब डेट इक्विटी का रेशियो देखा है ना। एनालाइज करना कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रपोजल। कोई आपकी कंपनी में अगर कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो cs का काम है ये देखना कि सही है कि नहीं, प्रपोजल लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, है ना। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को cs एक्चुअल में बहुत तरीके से गाइडेंस देता है, हेल्प करता है ताकि कंपनी को अच्छे तरीके से चलाया जा सके। बिजनेस की वैल्यूएशन करता है, आपकी कंपनी की क्या वैल्यूएशन है, बैलेंस शीट में तो दिख ही जाएगा, ठीक है। Prior to merger and acquisition, merger Vodafone company Idea company आपस में क्या हो रहे हैं, मर्ज हो रहे। तो भैया जब दो लोग हाथ मिलाते हैं तो वो अपनी कंपनी को देख रहे होंगे कि हमारी कंपनी की क्या वैल्यू है, हम अपनी कंपनी को देख रहे हैं, वोडाफोन देख रही होगी उसका cs अपनी कंपनी को देख रहा होगा, आइडिया की कंपनी का cs अपनी कंपनी को देख रहा होगा, तो दोनों क्या करेंगे बच्चा, वैल्यूएशन। या फिर समझ लो रिलायंस कंपनी मेरी कंपनी को खरीदना चाहती है, तो हम पहले itecs वैल्यूएशन करेगा कि भैया हमें दो करोड़ तो मिलने चाहिए, हमें दो करोड़ तो मिलने चाहिए। रिलायंस कंपनी कहेगी नहीं नहीं, बार्गेनिंग करेगी कि नहीं नहीं हम पंद्रह करोड़ देंगे, हम कहेंगे नहीं नहीं पंद्रह करोड़ में हम नहीं मान, सॉरी पंद्रह बोल रही हूँ, डेढ़ करोड़ है ना, पंद्रह करोड़ मान जाना चाहिए था आ, पहले, ठीक है। वापस मर्जर होने से पहले, एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीदने से पहले cs क्या करेगा, कंपनी का वैल्यूएशन करेगा कि सही रेट क्या है। दो करोड़ मतलब दो करोड़, लगता है थोड़ा सा इधर उधर बार्गेनिंग करने से, है ना, लेकिन पहले वैल्यूएशन तो कर लो, तभी तो बार्गेनिंग वाली सिचुएशन में आओगे, ठीक। तो पहले मर्जर करने से पहले क्या कर लो, बिजनेस की वैल्यूएशन, cs उसमें भी हेल्प करता है। सिंडिकेशन का मतलब बताया था, इकट्ठा करना, कलेक्शन करना। लोन सिंडिकेशन का भी काम cs का। बजटरी कंट्रोल, कंपनी का क्या बजट होना चाहिए, कितने खर्च होने चाहिए, सब cs का काम। अकाउंटिंग, कंप्लायंस और फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अरे दीदी अकाउंट्स का भी काम करता है क्या cs? इतना काम करता है कि भैया जो सीए ने अकाउंट तैयार कर दिए हैं, रिटर्न फाइल करनी थी एनुअल रिटर्न, तो पहले समझ कर गवर्नमेंट तक वो रिटर्न फाइल कर दे। ऐसे नहीं कि सीए ने पकड़ा है, आपने सोचा सीए है सही कर रहा होगा, सीधा भेज दिया। बच्चा एक बार देख लेना, गलती तो कोई भी कर सकता है, इंसान है। तो इतना बनना चाहिए कि जो सीए ने रिपोर्ट तैयार की है, एनुअल रिटर्न बनाया है, बैलेंस शीट बनाई है, उसे हम बस एक बार देख ले, गो थ्रू कर ले, ठीक है। तो अकाउंटिंग, कंप्लायंस और फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये सारे काम भी क्या होंगे बच्चा, cs के। क्या बात समझ में आई? पक्का पक्का पक्का। बढ़ू आगे, ये बस लिस्ट है बच्चा। टैक्सेशन सर्विस, क्या रिटर्न फाइल आप नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हो, बस ये का काम नहीं है बच्चा। आप ध्यान देना, इतने सारे जबलपुर में हाईकोर्ट है, यहाँ पर लॉयर की लॉ फर्म है, सब रिटर्न फाइल करते हैं, मालूम है? लॉयर भी रिटर्न फाइल कर सकता है, सी भी कर सकता है और cs भी, ठीक है। एग्जीक्यूटिव में जब टैक्स पढ़ोगे तो सबसे पहले अपनी खुद की रिटर्न फाइल करना सीखना, अपने पेरेंट्स की फाइल करना सीखना। क्या ये बात समझ में आ रही है? एग्जीक्यूटिव में अभी तो एंट्रेंस है, ठीक है। तो ये बच्चा टैक्सेशन के सर्विसेज भी देता है हमारा cs। क्या करता है? एडवाइस करता है सर्विस कंपनी को, कंपनी को एडवाइस देता है टैक्स मैनेजमेंट को लेके, टैक्स प्लानिंग को लेके अंडर इनकम टैक्स। और क्या लिखा है? जीएसटी भी। और क्या लिखा है? कस्टम लॉस। क्या हम इंटरनेशनल मार्केट के लॉ को लेकर एडवाइस देते हैं? तो कस्टम ड्यूटी होती है, बाहर से कोई भी चीज इंडिया में आ रही है तो बच्चा कस्टम ड्यूटी लग रहा है, कस्टम लॉ लग रहा है। तो ये सारी चीजें, ये सारी चीजें, चाहे वो इनकम टैक्स हो, चाहे वो जीएसटी हो, चाहे वो कस्टम लॉ, इन सब का, इन सब का काम हम भी देखते हैं। बस ये काम बस cs का, सीए का नहीं है। जो ये भ्रम है ना सोसाइटी वालों को कि भैया ये काम तो इनका है, ऐसा नहीं है बच्चा, अवेयरनेस की कमी है। cs को लेकर तो मैं सच्ची कह रही हूँ बच्चा, किसी को कुछ पता ही नहीं है cs का काम क्या होता है। ये सारे काम हम देख सकते हैं। जीएसटी का तो काम इतना देखते हुए बच्चा मैं क्या बताऊं आपको, यहाँ पे प्रैक्टिसिंग भी दिखेंगे, cs प्रैक्टिसिंग भी है जो जीएसटी का काम इतने हाई लेवल में कर रहे हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे जब एग्जीक्यूटिव में आएंगे तो मैं एक आध दो फर्म प्रैक्टिसिंग cs जो फर्म होगी उनके पास जाके मैं विजिट करवाऊंगी ताकि आपको समझ में आ जाए cs का काम क्या है, ठीक है। cs मतलब बस सेक्रेटरी नहीं है, है ना, वो पर्सनल सेक्रेटरी जो समझते हैं वो नहीं है बच्चा, लॉज से हम डील करते हैं, ठीक। चलिए प्रिपेयर करेंगे, रिव्यू करेंगे वेरियस रिटर्न, हम प्रिपेयर करते हैं, रिव्यू करते हैं, देखते हैं सीएनए में जो बना के देख, देखेंगे ना बच्चा। Report required the compliance with the tax laws and regulation. Representing company, अपनी कंपनी को रिप्रेजेंट करते हैं, जहां कहीं भी रिप्रेजेंट आए मतलब लॉयर की तरह केस से डील करेंगे, ठीक है। Other person before the tax authority और ट्रिब्यूनल्स। ये क्या है ट्रिब्यूनल्स, पुराने बच्चों को पता होगा, एनसीएलटी, एनसीएलएटी, ठीक है।
कुछ नहीं, ट्राइब्यूनल्स क्या है? कोर्ट का सब्स्टिट्यूट है, कोर्ट का सब्स्टिट्यूट। कंपनीज के जितने भी केसेस होते हैं वो हाई कोर्ट में नहीं जा रहे होते, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नहीं जाते, इन्होंने अपना खुद का एक ट्राइब्यूनल बनाया है जिसे हम बोलते हैं एनसीएलटी। फुल फॉर्म है नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल। तो cs क्या करता है? रिप्रेजेंट करता है, टैक्स अथॉरिटीज के पास भी जाएगा अपने कस्टमर को लेके और कंपनी को लेके ट्राइब्यूनल भी जाएगा। क्या बात समझ में आई? पक्का? फिर क्या लिखा है? इंटरनेशनल ट्रेड भी करवाते हैं हम, इंडिया तक सीमित नहीं है। डब्ल्यूटीओ फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ये सारी सर्विसेज भी देते हैं। वर्ल्ड लेवल में हम बिजनेस करवाते हैं। जब इंटरनेशनल लॉ में हम एडवाइस करें तो बिजनेस नहीं करवा पाएंगे, ठीक है। एडवाइस करते हैं all the matters related to, फिर से रिपीट आ गया, आईपीआर, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। क्या क्या होते हैं? तीन होते हैं, पेटेंट, कॉपीराइट्स और ट्रेडमार्क। ये सारी फैसिलिटीज हम देते हैं, इंटरनेशनल लेवल में भी देते बच्चा। टीआरपी, टीआरपी का full form trade related aspect of the intellectual property rights. WTO का तो फुल फॉर्म जानते ही हो, ठीक। हम इसमें क्या देते हैं? एडवाइस। फिर एडवाइस देते हैं मैटर्स, क्या लिखा है? एंटी डंपिंग। ये क्या होता है बच्चा? फर्स्ट टाइम सुन रहे हो? टेक्स्ट में बहुत डिटेल में सुनोगे, समझ लो। चाइना आपको मालूम है बच्चा, चाइना के प्रोडक्ट इंडिया में आते हैं, सस्ते आते हैं। अच्छा सच बताओ, अच्छे लगते हैं कि नहीं लगते बताओ? उनके कलर्स अच्छे लगते हैं, उनका मटेरियल अच्छा लगता है, कितना सॉफ्ट होता है, उनके प्राइस भी अच्छे होते हैं, बहुत सस्ते होते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? वो दुकानदार बेचता है आपको बहुत महंगा है, है ना, चलता नहीं है। कुछ चीज़ें तो नहीं चलती, लेकिन कुछ चीज़ें जो चलती है वो फिर चलती है, है ना, वो तो चलो रहता ही है। बच्चा होता क्या है, चाइना बहुत खतरनाक है। चाइना ने सोचा कि हमें इंडिया की इकोनॉमी को क्या करना है, तहस नहस करना है, डिस्ट्रॉय करना है, खत्म करना है। वो क्या कर रहा है, लमसम लेवल में अपनी कंट्री में खतरनाक लेवल में चीजें बना रहा है, जिस कारण से चीजें क्या हो जा रही है, सस्ती, वैल्यू क्या हो जा रही है, कम हो जा रही है, समझना बच्चा। अब वो क्या कर रहा है, इतने सारे प्रोडक्ट जो उसने बना लिए सस्ते, वो हमारे इंडिया में आके क्या कर देता है, डंप। डंप मतलब फेंक रहा है बस, ताकि हमारी इंडियन इकोनॉमी क्या हो जाए बच्चा, डिस्ट्रॉय हो जाए। अब हमारे देश में एक बिजनेसमैन है, मैं हूँ, मैंने शूज बनाए और उन्होंने बनाए, उन्होंने शूज बनाए दो सौ रुपए के, मैंने शूज बनाए हजार रुपए के। इंडिया में आएगा, आप लोग नॉर्मल हो, आप हजार रुपए का शूज खरीदना पसंद, दोनों की क्वालिटी सेम है, ठीक है, हजार रुपए का शूज खरीदना पसंद करोगे कि दो सौ का, जबकि क्वालिटी सेम है चाइना की भी और मेरी, दो सौ सस्ता, यही होता है। तो सरकार क्या करती है, अपनी देश की इकोनॉमी को बचाने के लिए उसमें क्या लगा देती है बच्चा, ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी। वो दो सौ रुपए के जूते को क्या कर देती है, चार सौ का कर देती है बच्चा। अब वो चार सौ रुपए का और हजार का, अभी भी क्या खरीदना पसंद करोगे, चार सौ। तो इंडिया इतना परेशान है एक्चुअली में चाइना से, तो उन्होंने क्या बोल दिया, कस्टम ड्यूटी इंडिया से बाहर जितने प्रोडक्ट आते हैं सब में लगते हैं। क्या ये बात मालूम है? वापस, कस्टम ड्यूटी इंडिया में जितने भी प्रोडक्ट आते हैं सब में लगते हैं, लेकिन चाइना एक कंट्री है जिसमें क्या लगता है, एंटी डंपिंग ड्यूटी, वापस समझना, ये बोलता है कि भैया क्योंकि हमारी इकोनॉमी में क्या कर रहा है बच्चा, डंप कर रहा है अपने प्रोडक्ट को, तो इसमें कस्टम ड्यूटी भी लगेगी और क्या लगेगी, एंटी डंपिंग ड्यूटी भी लगेगी। चार सौ रुपये लगा दिया और उसको पचा दिया, छह सौ रुपये लगा दिया और पचा दिया, इंडिया में भी हजार रुपये का कर दिया और चाइना का भी प्रोडक्ट क्या कर दिया, हजार। अब दोनों हजार हजार हो गए ना। अब तुम लोग को जो पसंद करना है वो आप खरीदिए। दोनों की वैल्यू क्या कर दी बच्चा, बराबर ले आए। चाइना पहले दो सौ था, कस्टम ड्यूटी लगाकर क्या कर दिया चार सौ, एंटी एंटी डंपिंग ड्यूटी और एक्स्ट्रा लगा के क्या कर दिया हजार। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो ये कंपनी, सॉरी, ये हमारी इंडियन गवर्नमेंट की क्या है बच्चा, स्ट्रेटेजी है कि उनकी भी तो स्ट्रेटेजी थी ना। क्या स्ट्रेटेजी थी? हमारी इंडियन इकोनॉमी को क्या करना, बर्बाद, पूरा पैसा कहाँ जाएगा, चाइना में जा रहा है ना, इंडिया में तो रह ही नहीं रहा है। तो उन्होंने क्या लगा दिया, एंटी डंपिंग ड्यूटी। ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको ज्यादा डिटेल में बता दिया है, लेकिन ये आप पढ़ोगे, कहाँ पढ़ोगे बच्चा, एग्जीक्यूटिव में पढ़ोगे। यहाँ क्या बता रहा है, एडवाइस करता है, cs एडवाइस करता मैटर्स, कौन से मैटर्स बच्चा, एंटी डंपिंग ड्यूटी वाले मैटर्स, डिटेल बता दिया मैंने। सब्सिडीज, और क्या लिखा है बच्चा, countervailing duty. Anti dumping duty ही जैसा एक काउंटर वेलिंग ड्यूटी होती है। ये सब आप किसमें पढ़ोगे, टैक्स सब्जेक्ट में पढ़ोगे। तो cs जब ये पढ़ेगा तो इसमें क्या देगा, एडवाइस। क्या ये बात समझ में आई? पक्का?
मैम जब चाइना का प्रोडक्ट बुरा है तो हमारी सरकार उसको हाई लेवल पे रख देती है अपने
बुरा है मतलब किस टर्म में बुरा है,
क्वालिटी के मामले में या कुछ, या बहुत मतलब चाइना के प्रोडक्ट जल्दी नहीं खराब।
बिक क्यों रहे? हम सबको मालूम है क्वालिटी में खराब है, हम खरीदते तो है ना, तब हमको पता चलता है ना क्वालिटी खराब है। खरीदते क्यों है, क्यों सस्ता है? क्योंकि वो इतना सारा बना रहा है। हमारी इंडियन गवर्नमेंट उसको रोकने के लिए इतने प्लान्स करता है, इतने प्लान्स करता है, लेकिन इंडियंस है कि मानते ही नहीं, है ना। बस बस टैक्सी लगाया जा रहा है, टैक्सी लगा के, लेकिन तब भी इंडिया में चाइना के प्रोडक्ट जोरों शोरों में बच्चा। अभी हुआ था है ना, बॉयकॉट करे बॉयकॉट करे, थोड़े टाइम के लिए किया, एक्टिंग करी, टीवी भी फोड़ डाली, पता नहीं क्या क्या किया उन्होंने, फिर से लेने लगे ना बच्चा, फिर से शोरूम खुल गए ना बच्चा। मना कुछ भी कर लो है ना, लेकिन हमें, हम नहीं समझते। इंडियन गवर्नमेंट दूसरे तरीके से इसे बैन करना चाह रही है, लेकिन इंडियंस नहीं मान रहे ना, क्या करें। याद करो बच्चा, हिस्ट्री में पढ़ते थे, जापान में अमेरिका ने क्या कर दिया था, बॉम्ब फेंक दिए थे। उस टाइम से उन्होंने कसम खा ली थी अमेरिका का एक प्रोडक्ट यूज नहीं करेंगे। आज भी वो दिन है, वो नहीं यूज करते। जापान ने इतनी टेक्नोलॉजी अपनी हाई कर ली है, इतनी हाई कर ली है, वो एक एक चीज अपने देश में बनाते, अमेरिका का कुछ भी नहीं लेते हैं, क्योंकि उनको मालूम है उन्होंने हमारी पीढ़ी खत्म कर दी है। हम ऐसा कुछ करते हैं क्या? हमने देखा कि हमारे सेना के साथ ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, एक आध महीना थोड़ा दिखाया गुस्सा, फिर ठंडे पड़ गए अपन। तो क्यों नहीं करते हम बच्चा, हम खुद यूज करते हैं।
और जो इंडियन गवर्नमेंट कह रही है ना वो खुद यूज़ करती है, उनके घर में खुद जाके देख लेना चाइना के कितने प्रोडक्ट मिलेंगे, ठीक है। तो बस बोलने वाली बात है, लेकिन हमारी इकोनॉमी को बचाना भी है तो इंडियन गवर्नमेंट ने किया है अपनी तरफ से, ठीक है। लेकिन और बड़े बड़े स्टेप्स लेने की जरूरत है। काफी कुछ इंडिया इंप्रूव हो रहा है और हो जाएगा डेफिनेटली, ठीक है। चलिए वापस आते हैं, नेता नगरी में घुस जाएंगे नहीं तो। इंटरनेशनल कमर्शियल आर्बिट्रेशन, आर्बिट्रेशन क्या बताया था? कोर्ट कचहरी में मैटर लेकर नहीं जाना, एक आर्बिट्रेटर को अपॉइंट करो। इसका और मेरा झगड़ा होगा तो मैंने आयुष को अपॉइंट कर लिया, क्यों अपॉइंट कर लिया भैया? कोर्ट में जाएंगे, लंबा टाइम लगेगा, ज्यादा फीस देनी पड़ेगी, आयुष को कम पैसे देकर काम चला लेंगे, कम टाइम भी लगेगा, ठीक है। तो हमारे मैटर्स जो कोर्ट में जाते थे, कोर्ट में ना जाके कहाँ जा रहे बच्चा? आर्बिट्रेशन में जा रहे। तो इंडिया में भी हो सकता है और इंटरनेशनल भी हो सकता है। तो क्या लिखा है बच्चा? इंटरनेशनल कमर्शियल आर्बिट्रेशन में भी cs इन्वॉल्व होता है, cs वो आर्बिट्रेटर बन सकता है, केस सॉल्व करने वाला इंसान बन सकता है, ठीक। पढ़ेंगे ये लॉस तब डिटेल में समझ में आ जाएगा, ठीक। एडवाइस करता है इश्यू सर्टिफिकेट किसमें? फॉरेन ट्रेड पॉलिसी प्रोसीजर में, फॉरेन में जितनी भी ट्रेडिंग होती है उसके रिगार्ड में। एडवाइस करता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लाइसेंस अग्रीमेंट, ये तो अभी ऊपर ही ऊपर ही देखा आईपीआर, ठीक है। एक्टिंग क्या लिखा है? ट्रेडमार्क एजेंट, ट्रेडमार्क होता है, हम ही रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, ये काम हमारा ही होता है, तो हम एजेंट की तरह काम करते हैं। जिनको रजिस्ट्रेशन करवाना है आइए हमारे पास, हम ये काम करके देंगे। डॉक्यूमेंटेशन वगैरह ये सारे काम हमारे। क्लियर बच्चा? ये थी पूरी पूरी लिस्ट। चलिए तो आज बस बच्चा इतना ही करेंगे, फटाफट एक क्विक रिवीजन। कहां से स्टार्ट किया था? cs फाइनेंस मार्केट में क्या क्या करता है? फाइनेंस मार्केट मतलब पैसे का जुगाड़ करना, ठीक है। अब वो बच्चा पब्लिक इश्यू के थ्रू हो जाए, लोन के थ्रू हो जाए बच्चा, ठीक है, लिस्ट करवा के, या फिर प्राइवेट प्लेसमेंट, या तो जनता को बोलो पैसे दो, या तो प्राइवेटली जाकर बोलो पैसे दो, या तो बैंक को जाकर बोलो। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो ये सारे तरीके। फिर हमने पढ़ा अगर किसी कंपनी को टेक ओवर करना है तो cs क्या कराएगा? लॉ को इंश्योर कराएगा कि भैया फॉलो किया है कि नहीं। इनसाइडर ट्रेडिंग प्रोहिबिटेड है, टोटली मना है, टोटली मना है। cs को ट्राई करना है कि वो सारे रूल्स रेगुलेशन ब्रेक ना। सिक्योरिटीज रिलेटेड सारे काम वो करेगा। डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट का क्या करेगा? इंटरनल ऑडिट करेगा, ठीक है। सेबी के पूरे रूल्स रेगुलेशन फॉलो करवाएगा, चाहे वो एलओडीआर हो, आईसीडीआर हो बच्चा, चाहे वो डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट हो, चाहे वो डीलिस्टिंग के, सेबी के ही सारे के सारे रूल्स रेगुलेशन है, ठीक है। ऑडिट ऑफ शेयर्स देखेगा बच्चा, प्राइवेट कंपनी और अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को भी देखेगा कि भैया ये लोग अपना काम है ना पूरी श्योरिटी से कर रहे कि नहीं कर रहे, और उसका वो सर्टिफिकेट देगा। ये सारे काम देखे। फाइनली बच्चा हमने ये भी देखा कि फाइनेंस और अकाउंटिंग भी देखता है, इंटरनल ऑडिट हो गया, ऑडिट कमेटी को गाइड करता है, वर्किंग कैपिटल, सही कैपिटल स्ट्रक्चर है कि नहीं, ये सारी चीजें भी देखता है। फिर हमने देखा टैक्सेशन का भी काम है और इंटरनेशनल मार्केट में भी काम है। क्या आपको एरिया समझ में आ रहा है? इंटरनेशनल भी है, इंडिया भी है, टैक्सेशन भी है, फाइनेंस हो गया, मैनेजमेंट हो गया, अकाउंटिंग हो गया, सारे काम cs की लिस्ट है पूरी। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते जाएंगे फिर हम भूल जाएंगे, अरे दीदी cs का काम क्या है। बच्चा ये सब cs का काम है। क्लियर है? चलो तो अब कुछ टॉपिक बचे हैं, मैनेजमेंट सर्विस कल पढ़ेंगे बच्चा, कल ये चैप्टर ओवर हो जाएगा। जैसे ये चैप्टर ओवर होगा मैं आपको दूंगी एक असाइनमेंट शीट, ठीक है। जैसे चैप्टर खत्म होगा तो सबसे पहले मैं करवाऊंगी इस पूरे चैप्टर का एक क्विक रिवीजन। जो बच्चे लेट ज्वाइन हुए तो बैकअप कंप्लीट करना, नहीं भी कर पाओगे उससे पहले तो मैं एक रिवीजन कराऊंगी, रिवीजन में पूरा ओवरऑल हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं आपको रिवीजन करवाते टाइम पे आपको असाइनमेंट शीट दूंगी, उस असाइनमेंट शीट को आपको पूरा कंप्लीट करने का है। फिर मैं लूंगी इस चैप्टर का टेस्ट। एमसीक्यू पैटर्न होते हैं, चार ऑप्शन आएंगे, एक को मार्क करना है। इतना याद होना चाहिए कि चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है, बस ये याद रहे, है ना। ट्वेल्थ की तरह नहीं कि पूरा सब्जेक्टिव में याद करने की जरूरत है, इतना तो करना नहीं है। तो कितना याद होना चाहिए कि इन चार में से कोई एक सही है, इतना बस क्लिक हो जाए। क्या ये बात समझ में आ गई? तो कल इस चैप्टर का लास्ट डे है, परसों मैं क्या करवाऊंगी, रिविजन, मतलब असाइनमेंट शीट भी आपको मिल जाएगा ऑटोमेटिकली। रिवीजन के नेक्स्ट डे क्या होगा, टेस्ट। क्लियर है? चलो आज की सभा समाप्त बच्चा।